रिसेंटली एक वायरस आउटब्रेक सिचुएशन का लाइव डेमो हमने 2020 में कोरोना काल के दौरान होता हुआ देखा, जिसमें जो भी इस वायरस की चपेट में आया, कोरोना पॉजिटिव होता गया और ना जाने कितने ही लोगों को अपनी जान खोनी पड़ी। दोस्तों, जरा सोचो, अचानक से किसी रिसर्च के चलते एक ऐसा वायरस आउटब्रेक हो जाए जिसके कॉन्टेक्ट में आते ही हर कोई खूंखार ज़ॉम्बीज में बदलने लग जाए। स्कैरी ना? आज के एनिमे में आपको कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा। कोरोना के बाद से तो लगता है इस दुनिया में कुछ भी पॉसिबल है, फिर चाहे वो ज़ॉम्बी वायरस आउटब्रेक हो या एलियन इन्वेजन। दोस्तों, आज की हमारी एनिमे एक बहुत ही पॉपुलर गेम की पहली एनिमे मूवी है। आई बेट आपने इस गेम का नाम ज़रूर सुना ही होगा और कुछ ने तो इसे खेला भी होगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रेजिडेंट ईविल की। रेजिडेंट ईविल की फ्रेंचाइज के ओरिजिन के बारे में आपको थोड़ा बताऊँ तो इसकी पहली गेम 1996 में रिलीज़ हुई थी, जो कि एक action horror third person shooting game थी। इसे बनाया था कैपकॉम ने और अब तक इसके 24 से ज़्यादा पार्ट्स रिलीज़ हो चुके हैं। पर इसकी फ़र्स्ट सीजीआई मूवी 2008 में रिलीज़ हुई थी। इस एनिमे का नाम था Resident Evil: Degeneration, जो कि रेजिडेंट ईविल 4 गेम का ही एक सीक्वल है और ये एक CGI animated horror action movie है, जो कि अपनी गेम की तरह ही आपको गूज़बम्प्स देने के लिए काफ़ी है। हम इसी की कहानी आज एक्सप्लेन करने वाले हैं। इसे जापानीज में Baiohazado: Degeneration के नाम से जाना जाता है, जिसे डायरेक्ट किया है मकोतो कामिया ने और इसकी स्टोरी को लिखा है हिरोयुकी कोबायाशी और योशियाकी हिराबायाशी ने। कैपकॉम ने इसे जापान की सोनी पिक्चर्स एंटरटेनमेंट्स के साथ मिलकर एनिमेट किया है। इसे आईएमडीबी में दिए है 6.5 स्टार्स आउट ऑफ़ 10, my Animalist में से दिए हैं 7 स्टार्स आउट ऑफ़ 10 और रॉटन टोमेटोज के टोमेटोमीटर में इसे 67% फ्रेश बताया गया है। इसने world wide around 10 million dollars की कमाई की है, जो कि होते हैं इंडियन करेंसी में मोर देन 100 लाख रुपीस। तो ये तो हो गई इस एनिमे की Spoiler-Free Introduction. अब ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए इसकी क्रीपी एक्सप्लेनेशन का शुभारंभ करते हैं।
हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। This is me Anurag and you are watching Animeloft.
इस मूवी को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको पहले से थोड़ा रेजिडेंट ईविल फ्रेंचाइज की स्टार्टिंग की कहानी का आइडिया होना चाहिए, तो मैं जल्दी से बिल्कुल शॉर्ट में आपको बताता हूँ। तो बात है 1996 की, जब अफ्रीका के पुराने केव्स में एक नए तरह की फ्लावर स्पीशीज डिस्कवर होती है। ऐसा माना जाता था कि इस फ्लावर के यूज से अफ्रीकन ट्राइब्स के रूलर्स सदियों से सुपर ह्यूमन की पावर से अफ्रीका पर राज कर रहे थे, पर किसी वजह से ये ट्राइब एक्सटिंक्ट हो गई थी। कुछ रिसर्चर टीम इस फ्लावर सैंपल से T-Virus एक्सट्रैक्ट करती है, पर बाद में पता चलता है कि ये वायरस एक स्पेशल जीन्स के साथ ही कंपेटेबल है। इस वायरस के बारे में और ज्यादा जानने के लिए अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन नाम की एक नॉन गवर्नमेंट फार्मा कंपनी अपने Raccoon City बेस में इस पर छुपकर ह्यूमन एक्सपेरिमेंट्स कर रही थी। अपनी रिसर्च के लिए फंड्स की कमी होने की वजह से अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन इस वायरस से यूएस गवर्नमेंट के लिए बायो वेपन्स बनाती है। लेटर ऑन इस वायरस को सभी ह्यूमन जीन्स के साथ कंपेटेबल बनाने के चक्कर में इनसे एक ऐसा वायरस फॉर्म हो जाता है जिसके कॉन्टेक्ट में आते ही हर कोई खतरनाक ज़ॉम्बीज में म्यूटेट होने लगता है। गलती से T-Virus अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन से लीक हो जाता है और देखते ही देखते Raccoon City में हर कोई ज़ॉम्बी बनने लगता है। पर आखिर में वहां की एक special response team Raccoon City के कुछ बचे हुए सर्वाइवर्स के साथ T-Virus का एंटीडोट ढूंढकर ज़ॉम्बी आउटब्रेक को कंट्रोल करने की कोशिश करती है। पर इसके बावजूद यूएसए के प्रेसिडेंट कुछ कमेटी मेंबर्स के बहकावे में आकर पूरी की पूरी Raccoon City को ही एक ब्लास्ट में उड़ा देने का डिसीजन लेते हैं, क्योंकि एक तो Raccoon City में सिचुएशन बहुत ही खराब हो चुकी थी और दूसरा उन्हें डर था कि लोगों के सामने उनका अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन के साथ लिंक बाहर ना आ जाए। पूरी की पूरी Raccoon City ब्लास्ट कर दी जाती है, जिसमें ढेर सारे इनोसेंट लोग मारे जाते हैं और अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन का भी एंड हो जाता है। प्रेसिडेंट इस ब्लास्ट की वजह को अच्छे से पब्लिक के सामने जस्टिफाई नहीं कर पाते और रिजाइन दे देते हैं।
लेटर ऑन जो भी प्रेसिडेंट बनते हैं बायो वेपन्स का यूज़ और इस पर एक्सपेरिमेंट करने पर कंप्लीट बैन लगा देते हैं। तो ये था इस मूवी की टाइमलाइन से पहले का एक शॉर्ट फ्लैशबैक तो अब अपनी मूवी की असली कहानी को कंटिन्यू करते हैं। तो मूवी की स्टार्टिंग में हम Raccoon City zombie outbreak के सात साल बाद का समय देखते हैं। Raccoon City और अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन वाले outbreak को देखकर एक टेरासेव नाम की एक नॉन गवर्नमेंट ग्लोबल एनजीओ सामने आती है, जो कि बायोटेररिस्ट अटैक्स पर रिसर्च और रेस्क्यू मिशन चलाती है। इस ऑर्गेनाइजेशन का काम ही ये देखना है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन की तरह किसी भी बायोकेमिकल का मिसयूज ना करे और लोग फ्यूचर में फिर कभी बायोहैजार्ड से सफ़र ना हो। इसी दौरान एक नई अमेरिकन फार्मास्यूटिकल कंपनी एग्जिस्टेंस में आती है, जिसका नाम Will pharma होता है। Will pharma की इंडियन ब्रांच में क्लिनिकल टेस्ट के दौरान कुछ लोग Raccoon City की तरह ही ज़ॉम्बीज बन जाते हैं, जिससे पब्लिक बहुत ज़्यादा भड़क जाती है और Will pharma को भी एक और अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन समझकर उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करने लगती है। इसी दौरान यूएस सिटी के हार्वर्ड विला के सेनेटर, जिसका नाम रॉन डेविस था, Will pharma में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट करता है, जिससे Will pharma अपना नया हेडक्वार्टर यूएस के हार्वर्ड विला में बनाती है। और इनका कहना था कि Raccoon City वाले इंसिडेंट से सीखकर इन्होंने इस वाली रिसर्च लैब को टॉप क्लास सेफ्टी मेजर से लेस बनाया है, जिससे किसी भी तरह का वायरस outbreak नहीं हो सकता। पर लोग अब Will pharma के साथ साथ इसके इन्वेस्टर सेनेटर रॉन डेविस के खिलाफ भी प्रोटेस्ट करने लगते हैं। इसी बीच टेरासेव एनजीओ का एक मेंबर और researcher Curtis Miller Will Pharma के खिलाफ इस प्रोटेस्ट में कुछ ज़्यादा ही बोल देता है, जिससे Will pharma उसे अरेस्ट करवा देती है। इस पर टेरासेव भी कर्टिस मिलर को अलग करता हुआ कहता है कि कर्टिस मिलर के एक्शन टेरासेव को जस्टिफाई नहीं करते। ऐसे डिजास्ट्रियस पब्लिक रिएक्शन के बाद Will pharma के स्टॉक्स बहुत ज़्यादा गिर जाते हैं और यहाँ पर रिवील होता है कि रेजिडेंट ईवल यूनिवर्स में बायोटेररिज्म ब्लैक मार्केट के साथ साथ स्टेट स्पॉन्सर्ड बायोटेररिज्म भी एग्जिस्टेंस में आती है, जिसमें एक फिक्शनल कंट्री रिपब्लिक ऑफ़ बाजीरिब, जिसका डिक्टेटर जनरल माइकल ग्रानाडे होता है, उस पर एलिगेशंस लगते हैं कि वो स्टेट रन बायोटेररिज्म को बढ़ावा दे रहा है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम हार्वर्ड विला airport पर एक लड़की को देखते हैं, जिसका नाम क्लेयर रेडक्लिफ है, जो कि Raccoon City incident के सर्वाइवर्स में से एक होती है। क्लेयर टेरासेव एनजीओ की तरफ़ से Will pharma की हार्वर्ड विला रिसर्च लैब को चेक करने आई थी, जहाँ क्लेयर की इंडियन फ्रेंड और उसकी भतीजी रानी चावला उसे airport में रिसीव करने आते हैं। क्लेयर की फ्रेंड अपनी भतीजी रानी को क्लेयर के पास छोड़कर अपनी कार लेने चली जाती है। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम एक एयरप्लेन को देखते हैं, जिसमें एक पैसेंजर की हालत बहुत खराब हो जाती है और वो फ़्लाइट अटेंडेंट को Will pharma के फ्रेडरिक ड्राउनी को कॉल लगाने को कहता है। इसकी सिम्टम्स देख के ऐसा लग रहा था जैसे वो T-Virus से इन्फेक्टेड हो। वहीं दूसरी तरफ़ airport पे क्लेयर रानी के साथ अपनी फ्रेंड का इंतज़ार करते समय न्यूज़ देख रही थी, जिसके अकॉर्डिंग इस airport के बाहर लोग Will pharma के इन्वेस्टर सेनेटर रॉन डेविस के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। शायद रॉन डेविस यहाँ आने वाला होगा। सीन शिफ्ट होता है और हम फाइनली airport पे रॉन डेविस को देखते हैं, जो कि लोगों की प्रोटेस्ट की वजह से बाहर जाने से डर रहा था और वो उन सभी प्रोटेस्टर्स को अरेस्ट करने को कहता है, जिस पर पुलिस चीफ कहता है कि कैसे कर ले। उन लोगों ने कुछ भी इलीगल नहीं किया है। इस सिचुएशन को देखकर रॉन डेविस एक कैब के सहारे airport से चुपचाप निकलने की कोशिश करता है, बट रानी रॉन डेविस को पहचान जाती है और रॉन डेविस एक रिपोर्टर की नज़रों में आ जाता है। वो रिपोर्टर रॉन डेविस का इंटरव्यू लेने लगती है, तभी वहाँ एक प्रोटेस्टर ज़ॉम्बी मास्क पहनकर रॉन डेविस की तरफ़ बढ़ने लगता है। पर क्लेयर ये सब देखकर रॉन डेविस के सामने आके उस प्रोटेस्टर का मास्क हटा देती है और पुलिस उस प्रोटेस्टर को अरेस्ट कर लेती है।
एट that moment कहीं से एक असली T-Virus infected zombie senator की तरफ़ आने लगता है। पुलिस चीफ फ्रस्ट्रेट होकर उसे भी एक प्रोटेस्टर समझकर उसे पकड़ने जाता है। तभी वो ज़ॉम्बी पुलिस चीफ की गर्दन पर काट लेता है। ये सब देखकर airport पर भगदड़ मच जाती है और रॉन डेविस का बॉडीगार्ड जल्दी से चीफ को छुड़ाने के लिए उस ज़ॉम्बी को शूट कर देता है और पुलिस चीफ को चेक करता है। पर तब तक चीफ मारा जाता है। पर एकदम से वो ज़ॉम्बी फिर से हिलने लगता है और बॉडीगार्ड का पूरा ध्यान उस ज़ॉम्बी पर होता है। तभी क्लेयर पीछे से चिल्लाते हुए बॉडीगार्ड को वहाँ से हटने को कहती है, पर बॉडीगार्ड कुछ समझ नहीं पाता और तभी चीफ ज़ॉम्बी बनकर उस बॉडीगार्ड के पैर पर काट लेता है और वहाँ जैसे एक चेन रिएक्शन ही शुरू हो जाता है। एक के बाद एक हर कोई एक दूसरे को काट के ज़ॉम्बी बनने लगता है। इसी बीच रानी इस भगदड़ में खो जाती है और क्लेयर रानी को बचाने के लिए उसकी तरफ़ दौड़ती है। तभी क्लेयर भगदड़ में कर्टिस मिलर को देखती है। दोस्तों, आपको याद दिला दूँ, कर्टिस मिलर टेरासेफ एनजीओ का वही एक्स मेंबर है जिसको Will pharma ने उनके खिलाफ बोलने पे अरेस्ट करवा दिया था। रास्ते में रॉन डेविस क्लेयर का हाथ पकड़कर उसे मदद मांगने लगता है। तभी airport में सेफ्टी प्रोटोकॉल एक्टिवेट हो जाता है और पूरे airport को खाली करने को कहा जाता है। इतनी ही देर में एक एयरप्लेन airport पर क्रैश हो जाता है और क्लेयर जैसे तैसे रानी और रॉन डेविस के साथ क्रैश से बच जाती है और तभी उस क्रैश प्लेन का दरवाज़ा खुलता है, जिससे एक के बाद एक ज़ॉम्बीज बाहर निकलने लगते हैं। गाइस, शायद ये वही एयरप्लेन था जिसमें एक आदमी T-Virus के सिम्टम्स शो कर रहा था। ये आदमी ज़ॉम्बी में कन्वर्ट हो गया होगा और देखते ही देखते पूरा प्लेन ज़ॉम्बी से भर गया होगा। आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट। जब से मेरे 50 के सब्सक्राइबर्स हुए हैं तब से मुझे एक ही डर सता रहा है और वो डर है आप सभी को खोने का। गाइस, जिस तरह का कंटेंट मैं इस चैनल पे बनाता हूँ उसमें ना तो इमेजेस मेरी है ना ही मेन स्टोरी लाइन मेरी। सबके राइट्स इन एनिमे के डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास हैं और वो जब चाहे तब मेरा पूरा का पूरा चैनल उड़ा सकते हैं और यूट्यूब भी मेरी नहीं सुनेगा, उनकी सुनेगा, क्योंकि इतनी बड़ी कंपनीज के सामने मैं क्या ही हूँ। रिसेंटली मुझे सुनने में आया कि कुछ बड़े बड़े एनिमे चैनल्स इसी तरह रातों रात उड़ा दिए गए। सो किसी दिन अगर मेरे साथ ऐसा हो गया तो मैं आप लोगों से कॉन्टेक्ट कैसे करूँगा, आप लोगों को कैसे इन्फॉर्म करूँगा कि मैंने कोई दूसरा नया चैनल खोल लिया है। इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के लिए एक ग्रुप क्रिएट करूँ। मैंने रिसेंटली कम्युनिटी पोस्ट में एक पोल डाला था जहाँ पे 70% लोगों ने कहा कि मैं डिस्कॉर्ड पर अपना सर्वर बनाऊं। सो यप, my brand new Discord server is ready. तो आज से हमारे ऑफिशियल DISCORD Server को ज्वाइन कर लेना। नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मैंने ज्वाइनिंग लिंक दे रखी है। और जिनके पास डिस्कॉर्ड नहीं है तो जल्दी से अपने प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड करके ज्वाइन कर लो यार। ये सर्वर मैंने स्पेशल आप लोगों के लिए ही बनाया है। Back to our story. दूसरी तरफ यूएस गवर्नमेंट सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए airport को चारों तरफ से घेर लेती है और survivors को क्वारंटाइन कर T-Virus का एंटीडोट देने लगती है। अगले सीन में हम यूएस की स्पेशल रिस्पांस टीम एसआरटी की ऑफिसर एंजेला मिलर और ग्रेग ग्लेन को देखते हैं, जो टेंट में airport की सिचुएशन के बारे में डिस्कस कर रहे थे। तभी वहाँ एक special agent आता है जिसका नाम Leon S Kennedy है, जिसे व्हाइट हाउस से एसआरटी को रेस्क्यू मिशन पे असिस्ट करने के लिए भेजा था और ये बंदा ज़ॉम्बी से लड़ने में एक्सपर्ट है। और हाँ, ये भी Raccoon City के survivors में से एक है। लियोन एंजेला और ग्रेग को अकेले ही उसके साथ airport के रेस्क्यू मिशन पर चलने को कहता है। इस पर एंजेला मना करते हुए पूरी टीम को भी साथ ले जाने को कहती है, जिस पर लियोन कहता है कि टीम में जितने ज्यादा लोग होंगे उतना ही ज्यादा इन्फेक्शन फैलने के चांसेस भी होंगे। इसके बाद रास्ते में लियोन एंजेला और ग्रेग को ज़ॉम्बीज को मारने का तरीका बताता है, जो कि था ज़ॉम्बीज के सर पर गोली मारना। पर दोनों अभी भी लियोन की बातों को हल्के में ही ले रहे होते हैं। Airport पर मेन एंट्रेंस सील होने की वजह से तीनों छत के रास्ते airport में घुस जाते हैं और वीआईपी ऑफिस की तरफ बढ़ने लगते हैं। तभी पैसेज में एंजेला को किसी की आवाज आती है। एंजेला इशारे में वहां जाकर देखने के लिए कहती है, पर दोनों ऐसी अजीब आवाज़ सुनकर वहाँ जाने से मना कर देते हैं, पर एंजेला दोनों को वहीं छोड़कर आगे उस आवाज़ की तरफ़ ही चली जाती है, जिसकी वजह से लियोन और ग्रेग को ना चाहते हुए भी एंजेला के पीछे जाना पड़ता है। आवाज़ का पीछा करते हुए एंजेला एक रूम में पहुँच जाती है, जहाँ एक आदमी T-Virus के इन्फेक्शन से तड़प रहा था। एंजेला उसे उठाकर बाहर ले जाने लगती है, तभी वो भी बाकी ज़ॉम्बीज की तरह एंजेला पर अटैक कर देता है, पर लियोन समय पर वहाँ आके एंजेला को बचा लेता है। तभी वहाँ हर जगह से ज़ॉम्बीज बाहर निकलने लगते हैं और उन्हें घेर लेते हैं। पीछे से एक ज़ॉम्बी एंजेला की तरफ़ बढ़ने लगता है, पर एंजेला किसी बेगुनाह इंसान को जान से नहीं मारना चाहती थी, फिर चाहे वो एक ज़ॉम्बी ही क्यों ना हो तो वो सिर्फ़ उसके पैर पर शूट करती है, जिससे उस ज़ॉम्बी को कुछ भी नहीं होता। सिचुएशन खराब होने से पहले लियोन एंजेला को लेकर जल्दी से रूम के बाहर चला जाता है और पीछे से ग्रेग खुद को बहादुर दिखाने के लिए सभी ज़ॉम्बीज पर अंधाधुंध गोलियाँ चलाने लगता है। लियोन ग्रेग को रोकता है और यहाँ से चलने को कहता है, पर ग्रेग उसकी एक नहीं सुनता। फिर वो सोचता है कि उसने सभी ज़ॉम्बीज को मार दिया तो फिर वो बाहर जाने लगता है। तभी साइड से एक ज़ॉम्बी अचानक ग्रेग पर अटैक कर देता है, जहाँ पर ग्रेग मरते मरते बचता है और बुरी तरह घबरा जाता है। सीन शिफ्ट होता है और हम क्लेयर, रानी, रॉन डेविस और एक एयर होस्टेस को वीआईपी ऑफ़िस में छिपा देखते हैं। तभी बाहर से किसी की चिल्लाने की आवाज़ आती है। क्लेयर चेक करने के लिए बाहर जाती है और लकीली क्लेयर को रास्ते में लियोन मिल जाता है। फिर सभी वीआईपी रूम में इकट्ठा होते हैं और लॉबी के रास्ते एस्केप करने का प्लान बनाते हैं। फिर एक के बाद एक ज़ॉम्बीज को मारकर लॉबी की तरफ़ बढ़ते हैं। तभी एक ज़ॉम्बी रॉन डेविस पर अटैक कर देता है, पर ग्रेग बीच में आके रॉन डेविस को बचा देता है, पर इस कोशिश में वो खुद एक ज़ॉम्बी से इन्फेक्ट हो जाता है। अब क्योंकि उसे पता था कि वो भी जल्दी ज़ॉम्बी बन जाएगा तो वो खुद को सेक्रीफाइस करने का फैसला लेता है। जब तक उसमें कॉन्शियसनेस बाकी है, तब तक वो अकेले यहीं रहकर ज़ॉम्बीज को रोके रखेगा और बाकी सभी को आगे बढ़ते रहने को कहता है। एंजेला को ना चाहते हुए भी अपने टीममेट को पीछे छोड़ना पड़ता है। बाकी सब जैसे तैसे बचते हुए लॉबी तक पहुँचते हैं, जहाँ से एंट्रेंस ठीक सामने होती है। लियोन और एंजेला ज़ॉम्बीज को शूट करते हुए आगे बढ़ने ही वाले होते हैं कि तभी पीछे से काफ़ी सारे ज़ॉम्बीज उन पर अटैक करने लगते हैं। इसी बीच रॉन डेविस लॉबी की तरफ़ के रास्ते को साफ़ देखकर रानी को सामने से धक्का मारता हुआ सीधा एंट्रेंस की तरफ़ भागता है और इस धक्के की वजह से रानी नीचे ज़ॉम्बीज के पास गिर जाती है। क्लेयर अपनी जान की परवाह किए बिना रानी को बचाने के लिए दौड़ती है, पर ज़ॉम्बीज उन दोनों को घेर लेते हैं। लियोन क्लेयर को बचाने के लिए ज़ॉम्बीज को शूट करने ही वाला होता है कि तभी एक ज़ॉम्बी लियोन को भी गिरा देता है। एट that moment लगता है कि क्लेयर अब बच नहीं पाएगी। तभी लियोन खुद को बचाने की जगह क्लेयर की तरफ़ अपनी गन फेंकता है और क्लेयर अपने सुपर कूल सर्वाइवल स्किल्स की मदद से ज़ॉम्बीज को शूट करता हुआ सिचुएशन को कंट्रोल कर लेती है और लियोन भी खुद को ज़ॉम्बी के चंगुल से छुड़ा के उसे अपनी सेकेंडरी गन से शूट कर देता है। दूसरी तरफ़ रॉन डेविस लंगड़ाते हुए सबसे पहले बाहर निकलता है। बाहर पूरी की पूरी आर्मी उस साइड को घेरे हुए थी। बाकी सब भी एंट्रेंस की तरफ़ दौड़ता हुआ बाहर निकलते हैं। बाहर निकलते समय एंजेला पीछे ग्रेग को ज़ॉम्बी बना देखती है, जो कि बाकियों के साथ उनका पीछा कर रहा था। सबके वहाँ से बाहर निकलते ही आर्मी अंदर जाकर सभी ज़ॉम्बीज को मार देती है और ग्रेग को इस तरह मरता देख एंजेला काफ़ी गिल्ट फील करती है। तभी वहाँ रानी की चाची आ जाती है, जो रानी को ज़िंदा देखकर काफ़ी खुश होती है और उसे गले लगाना चाहती है, पर क्वारंटाइन होने की वजह से उन्हें मिलने नहीं दिया जाता। तभी क्लेयर वहाँ रॉन डेविस को देखकर रानी को धक्का देने के लिए जोरदार तमाचा मारकर वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ़ लियोन अकेले में ये सब किसी को रिपोर्ट कर रहा था, जिसका नाम इनग्रिड होनिगन होता है, जो कि यूएस गवर्नमेंट की एक एजेंट है। इस सिचुएशन पर हनिंगन लियोन को बताती है कि ये T-Virus outbreak will pharma की गलती से नहीं, बल्कि एक टेररिस्ट अटैक हो सकता है, जैसे एक बार will pharma की इंडियन ब्रांच में भी हुआ था। शायद दोस्तों will pharma एक बुरी कंपनी नहीं है। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम कर्टिस मिलर को उसके घर में किसी से फ़ोन पर बात करते हुए देखते हैं और इनकी बातों से हमें पता चलता है कि वो will pharma के अगेंस्ट कुछ प्लान कर रहे हैं और इसके बाद कर्टिस अपने घर को आग लगाकर वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में क्लेयर अपने टेंट से बाहर आती है और will pharma के ट्रक्स को देखकर क्लेयर इसके बारे में पूछती है। यहीं पर रॉन डेविस will pharma के हेड और रिसर्चर डॉक्टर फ्रेडरिक डाउनिंग से इंट्रोड्यूस करवाता है और बताता है कि ट्रक में टी वैक्सीन हैं। ये देखकर क्लेयर हैरान रह जाती है और टी वैक्सीन को काम करता देख क्लेयर समझ जाती है कि will pharma तो अच्छी कंपनी है। टेरा से बेवजह ही will pharma को टारगेट कर रही है। तभी अचानक एक धमाका होता है, जिसमें will pharma के सभी वैक्सीन से भरे ट्रक्स ब्लास्ट हो जाते हैं। इस पर लियोन बताता है कि ये पक्का टेररिस्ट का काम होगा। वो ऐसे अटैक्स करके यूएस गवर्नमेंट के उन ऑफिसर्स की आइडेंटिटी रिवील करने की डिमांड कर रहे हैं, जो अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन के साथ Raccoon City वाले इंसिडेंट में इन्वॉल्व थे। अगर उन्हें ये इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई तो वो T-Virus को यूएस के हर एक पॉपुलेटेड शहर में फैला देंगे। तभी क्लेयर बताती है कि airport में ज़ॉम्बी outbreak से पहले उसने कर्टिस मिलर को देखा था, जो शायद इन टेररिस्ट अटैक्स में इन्वॉल्व हो सकता है। इस पर अंजेला यहाँ पर रिवील करती है कि कर्टिस मिलर उसका बड़ा भाई है और वो ऐसा कभी नहीं कर सकता, जिस पर रॉन डेविस एंजेला को कर्टिस को यहाँ लाने के लिए प्रेशराइज करता है और गुस्से में एंजेला वहाँ से चली जाती है और पैकिंग करके कर्टिस के घर की तरफ़ जाने लगती है, पर रास्ते में लियोन भी उसे ज्वाइन कर लेता है। दूसरी तरफ़ क्लेयर फ्रेडरिक के साथ will pharma research centre को चेक करने जाती है, पर पीछे से रॉन डेविस उन दोनों को साथ में जाता हुआ छिपके से देख लेता है।
कहानी को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी वीडियो को पॉज करके सब्सक्राइब बटन दबाकर लाल से ग्रे कर दो और साथ ही बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि हम ऐसी अलग अलग तरह की एनिमे एक्सप्लेनेशन वीडियोस हिंदी में लेके आते रहते हैं।
रिसर्च सेंटर पहुंचकर फ्रेडरिक क्लेयर को will pharma research facility दिखाता है और बताता है कि इस फैसिलिटी से वायरस outbreak लगभग नामुमकिन है। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम एंजेला और लियोन को देखते हैं, जो कि कर्टिस के घर के बाहर पहुँच गए थे। वहाँ पहुंचकर एंजेला देखती है कि कर्टिस का घर तो बुरी तरह जल रहा था। एंजेला को उसके घर के बाहर उसकी फैमिली फ़ोटो मिलती है। यहाँ एंजेला बताती है कि कर्टिस की वाइफ और डॉटर Raccoon City के ब्लास्ट में मारे गए थे, इसलिए वो इस ब्लास्ट में इन्वॉल्व गवर्नमेंट ऑफिसर्स का नाम चाहता है। सीन शिफ्ट होता है और हम क्लेयर को फ्रेडरिक के ऑफ़िस में देखते हैं, जहाँ फ्रेडरिक को रॉन डेविस का कॉल आता है, जिसमें रॉन डेविस फ्रेडरिक को will pharma के प्रोटेस्ट के बारे में क्लेयर को कुछ भी बताने से मना करता है। पर फ्रेडरिक काफ़ी देर सोचने के बाद एट लास्ट क्लेयर को एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन दे ही देता है। फ्रेडरिक क्लेयर को बताता है कि उनकी इस लैब में जी वायरस के सैंपल्स हैं, जिस पर वो छिपकर एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं ताकि वो इससे वैक्सीन बना पाए। उन्होंने इस वायरस को ब्लैक मार्केट से खरीदा था। दोस्तों, मैं यहाँ जी वायरस की हिस्ट्री में नहीं जाऊँगा, क्योंकि फ़िलहाल के लिए ये आउट ऑफ़ the syllabus है। शॉर्ट में बस फ़िलहाल के लिए आपको इतना बता दूँ कि जी वायरस भी अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन के ही एक साइंटिस्ट ने बनाया था और ये T-Virus से भी कई गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जी वायरस के नाम सुनते ही क्लेयर को इस वायरस से जुड़ी कुछ खौफनाक यादें याद आ जाती है।
साथ ही फ्रेडरिक क्लेयर को यह भी बताता है कि सेनेटर रॉन डेविस भी उस स्पेशल कमेटी का मेंबर है जिसने Raccoon City में बॉम्ब ब्लास्ट करने का प्लान किया था। क्लेयर ये सब सुन के हैरान रह जाती है और ये सब लियोन को बताने के लिए उसे कॉल करने ही जाती है कि तभी फ्रेडरिक एकदम से उठकर सर्वर रूम की तरफ़ ये बोलकर चला जाता है कि सर्वर में कुछ प्रॉब्लम है। इसके बाद क्लियर लियोन को कॉल पर जी वायरस के बारे में बता देती है और उसे जल्दी यहाँ आने के लिए कहती है। तभी फ्रेडरिक अपने ऑफ़िस के फ़ोन पर कॉल कर क्लेयर को बताता है कि किसी ने यहाँ बॉम्ब प्लांट किया है। इसी बीच क्लेयर को कॉल पर पीछे से कुछ बेल्स की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। तभी फ़ोन की लाइन कट हो जाती है और क्लेयर अपनी खिड़की से कर्टिस को लेवल फोर से बाहर निकलता हुआ देखती है, जो कि इस फैसिलिटी का सबसे डेंजरस सेक्शन होता है। इससे पहले कि क्लेयर को समझ पाती, तभी बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है। अगले सीन में हम क्लेयर को फ्रेडरिक के ऑफ़िस में बेहोश देखते हैं, जो कि लगली बॉम्ब से बच गई थी। पर यहाँ पर इसमें क्लेयर का पैर बुरी तरह से इंजर्ड हो गया था। सीन शिफ्ट होता है और इधर लियोन और Angela will farmer research lab में घुस जाते हैं। लियोन और एंजेला कर्टिस और क्लेयर को ढूँढने के लिए स्प्लिट होकर आगे बढ़ते हैं। रास्ते में लियोन को क्लेयर मिलती है, जिसके बाद लियोन क्लेयर को कंट्रोल रूम के पास छोड़कर एंजेला की मदद के लिए चला जाता है। एंजेला जब तक कर्टिस के पास पहुँचती है, तब तक काफ़ी देर हो जाती है। कर्टिस पहले ही खुद में जी वायरस इन्फेक्ट कर चुका होता है। कर्टिस अपने आखिरी समय में ऐसा करने का रीजन बताता है कि Raccoon City incident में यूएस गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व थी, जो कि खुद को अच्छा दिखाने के लिए सच्चाई को बदलने की कोशिश कर रही है, पर सच्चाई को सामने लाने के लिए कर्टिस किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। तभी यूएस आर्मी के कुछ सोल्जर्स कर्टिस को चारों तरफ़ से घेर लेते हैं, पर कर्टिस एक बहुत ही क्रीपी से मॉन्स्टर में म्यूटेट हो जाता है और सोल्जर्स पर अटैक कर देता है। सोल्जर्स भी काउंटर अटैक में कर्टिस पर गोलियों की बौछार कर देते हैं, पर इससे कर्टिस को कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता और यहाँ पर काफ़ी सारे सोल्जर्स मारे जाते हैं। एंजेला को देख कर्टिस उसकी तरफ़ बढ़ने लगता है, तभी वहाँ लियोन आ जाता है और ग्रेनेड लॉन्चर से कर्टिस पर छत गिरा देता है। बच्चे कुछ सोल्जर्स एलिवेटर से वहाँ से जाने लगते हैं और लियोन और अंजेला अगली लिफ्ट से जाने के लिए वहीं रुक जाते हैं। तभी कर्टिस पूरी तरह म्यूटेट होकर सोल्जर्स की लिफ्ट पर अटैक कर सबको मार देता है। इसके बाद कर्टिस एंजेला की तरफ़ बढ़ता है, पर तभी लियोन कर्टिस की मॉन्स्ट्रस जाइंट आँख में चाकू घुसा देता है और एंजेला से कहता है कि अब तुम्हारा भाई नहीं रहा, तुम दोनों का ब्लड सेम होने की वजह से ये तुम्हारे साथ फ़िज़िकल होना चाहता है ताकि ये ब्रीडिंग से जी वायरस को और ज़्यादा फैला पाए। जी वायरस होस्ट में प्लांट होने के बाद ऐसे ही काम करता है। तभी रिसर्च फैसिलिटी का इमरजेंसी प्रोग्राम वायरस को डिटेक्ट कर अपने आप पूरी फैसिलिटी में सेल्फ डिस्ट्रक्शन के लिए एक गैस रिलीज़ करता है और वहाँ ब्लास्ट होने ही वाला होता है। पर तभी इससे पहले लियोन एंजेला को लेकर एक वाटर टैंक में कूद जाता है। कर्टिस तो ब्लास्ट का शिकार हो जाता है, पर वो दोनों ब्लास्ट से बच जाते हैं। यहाँ पानी में लियोन एंजेला को किस भी करता है ताकि एंजेला अपने भाई को लेके थोड़ी स्ट्रेस फ्री हो सके। वहीं दूसरी तरफ़ क्लेयर यहाँ के कंट्रोल रूम में पहुँचती है, जहाँ उसे पता लगता है कि एक और सिक्योरिटी प्रोग्राम अपने आप एक्टिवेट हो गया है, जिसमें सारे लेवल्स एक एक करके नीचे अंडरग्राउंड में गिर जाएँगे। सीन शिफ्ट होता है और टैंक से बाहर निकलने के लिए लियोन टैंक के ग्लास को शूट करता है और दोनों बहते हुए उस अंडरग्राउंड वाले गहरे होल में गिरने ही वाले थे कि तभी एन वक्त पर एंजेला अपना हाथ कहीं फंसा के खुद को उस खाई में गिरने से रोक लेती है और साथ ही लियोन का हाथ पकड़ के उसे भी बचा लेती है। तभी रूप से बड़े ही क्रीपी वे में रेंगता हुआ कर्टिस वहाँ पे आ जाता है, यानी कि वो भी उस ब्लास्ट से बच गया था। तभी एक एक करके सारे लेवल्स उस खाई में गिरने लगते हैं। कंट्रोल रूम से क्लियर ये सब देखकर किसी तरह उन दोनों को असिस्ट करने के लिए लेवल्स के नीचे के गिरने का टाइम बढ़ाने लगती है। दूसरी तरफ़ कर्टिस फिर से दोनों पर अटैक कर देता है और लियोन को दूर पटक देता है, जिससे लियोन उस लेवल में गिर जाता है जो नीचे होल में गिरने ही वाला था। लियोन पूरी तेज़ी से दूसरे लेवल की तरफ़ भागता है और इससे पहले वो लेवल गिरता, लियोन दूसरे लेवल पे जंप लगा के बच जाता है। वहीं कर्टिस एंजेला की तरफ़ ब्रीडिंग के लिए बढ़ता है। तभी एंजेला से कर्टिस का फैमिली फ़ोटो नीचे गिर जाता है। कर्टिस जैसे ही उसे देखता है, वैसे ही थोड़ी देर के लिए उसकी कॉन्शियसनेस वापस आ जाती है और वो अपनी बॉडी को रेजिस्ट करने लगता है ताकि वो एंजेला के साथ कुछ भी ना कर पाए। तभी जिस लेवल पे वो खड़े थे, उसके गिरने का भी टाइम हो जाता है। पर ऐन वक्त पे लियोन वहाँ आके एक प्लेटफॉर्म से एंजेला को पकड़ लेता है और कर्टिस उस लेवल के साथ नीचे होल में गिर जाता है। लियोन एंजेला को बताता है कि एक बार जब वायरस होल में गिर जाएगा तो होल अपने आप ऊपर से बंद होके अंदर एक ब्लास्ट कर देगा। तभी अचानक कर्टिस अपने टेंटेकल से एंजेला के पाँव को पकड़ लेता है, जिससे एंजेला नीचे होल में गिरने लगती है। तो लियोन एंजेला का हाथ पकड़ लेता है। अब एंजेला लियोन के सहारे लटकी हुई थी और कर्टिस एंजेला के। जिस प्लेटफॉर्म पे लियोन था, अब वो भी इतने वेट से कुछ देर में नीचे गिरने ही वाला था। तो एंजेला लियोन से कहती है कि लियोन उसका हाथ छोड़ दे, नहीं तो वो भी एंजेला के साथ नीचे होल में गिर जाएगा। पर लियोन एंजेला का हाथ नहीं छोड़ता और कर्टिस के फेस पे फायर करता है, जिससे कर्टिस एंजेला को छोड़ के नीचे होल में गिर जाता है और उसके होल में गिरते ही अंडरग्राउंड में एक ब्लास्ट होता है और ऊपर से होल बंद हो जाता है। तभी जिस प्लेटफॉर्म पे दोनों टिकी थे, वो भी गिर जाता है, पर किसी तरह लियोन अंजेला को बचा लेता है। लियोन अंजेला के ऊपर होता है और अंजेला से पूछता है कि क्या वो ठीक है। दूसरी तरफ़ कंट्रोल रूम में क्लियर देखती है कि ये जो कुछ भी हुआ, ये सब रिकॉर्ड हो रहा था, यानी कि ये जो भी हुआ, ये सब होना पहले से प्लान था। सभी बाहर जाते हैं, जहाँ उन्हें सेनेटर रॉन डेविस मिलता है और क्लेयर सेनेटर पर एलिगेशंस लगाती है कि ये सब उसी ने करवाया था, जिससे पब्लिक सिंपैथी से उनके स्टॉक्स की वैल्यू बढ़ जाए, क्योंकि सेनेटर ही Will pharma का सबसे बड़ा इन्वेस्टर है। जिस पर सेनेटर ये क्लेम करता है कि जी वायरस है क्या, वो तो ये तक नहीं जानता। तभी वहाँ कुछ बेल रिंग्स करती है, जिसकी आवाज़ क्लेयर को फ्रेडरिक से बात करते समय भी आ रही थी और वहाँ पर क्लेयर को टूटा हुआ पब्लिक फ़ोन भी दिखता है और वो समझ जाती है कि फ्रेडरिक ने उसे झूठ कहा था कि वो लेवल फोर से कॉल कर रहा है। उसने तो यहाँ बाहर से कॉल करा था, यानी कि इस रिसर्च फैसिलिटी में बॉम्ब खुद Will pharma के हेड फ्रेडरिक डाउनिंग ने ही लगवाया था, जिसे ये पता चलता है कि फ्रेडरिक ही कर्टिस का इस्तेमाल कर पहले T-Virus फैलाता है और फिर वैक्सीन बनाकर प्रॉफिट कमाता है और उसी ने अपनी कंपनी की इमेज सुधारने के लिए अपनी कंपनी और रिसर्च सेंटर पर अटैक करवाया, जिससे Will pharma के स्टॉक्स पब्लिक सिंपैथी के चलते बढ़ जाएँ। तब सीन शिफ्ट होता है और हम फ्रेडरिक को अकेला टी और जी वायरस सैंपल्स के साथ किसी से फ़ोन पर बात करता हुआ देखते हैं और इनकी बातों से हमें पता चलता है कि फ्रेडरिक T-Virus और वैक्सीन को जी वायरस के डाटा के साथ रिपब्लिक ऑफ़ बाजेरिब के डिक्टेटर जनरल ग्रांडे को बेचना चाहता था और यहाँ पर यह रिवील होता है कि फ्रेडरिक इस वायरस की कैपेबिलिटीज को दिखाने के लिए उसने कर्टिस की मदद से T-Virus को हार्वर्ड विला airport में फैला दिया था। यानी कि इन शॉर्ट फ्रेडली के लिए इस वायरस को स्प्रेड करना सिर्फ़ एक सेल्स पिच थी। तभी वहाँ किसी की कार आती है और फ्रेडरिक इसे जनरल ग्रांडे का आदमी समझकर उसके पास जाता है, पर कार से क्लियर और लियोन बाहर निकलते हैं और फ्रेडरिक को पकड़ लेते हैं। इस पर फ्रेडरिक गन दिखाकर यहाँ से भागने की कोशिश करता है, पर एंजेला पीछे से आकर फ्रेडरिक के सर पर गन तान देती है। फ्रेडरिक घबराते हुए उनको अपनी डील से मिलने वाला सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट देने का ऑफ़र प्रपोज करता है, पर एंजेला उसे अरेस्ट कर लेती है। सीन शिफ्ट होता है और अगले दिन क्लेयर और लियोन अंजेला से मिलते हैं, जो इस इंसिडेंट से काफ़ी डिप्रेस्ड होती है। लियोन अंजेला को बताता है कि फ्रेडरिक ने सब कुछ कन्फेस कर दिया है। फ्रेडरिक ने बताया कि फ्रेडरिक Raccoon City incident से पहले टी और जी वायरस के सैंपल्स लेकर भाग गया था और will pharma की रिसर्च फैसिलिटी की मदद से इन वायरसेस को वैक्सीन के साथ ब्लैक मार्केट में बेचना चाहता था और इंडिया में भी T-Virus फ्रेडरिक ने ही टेररिस्ट को दिया था। ये सब सुनकर एंजेला समझ आती है कि फ्रेडरिक ने उसके भाई का इस्तेमाल कर उसे टेररिस्ट बना दिया, जबकि इसके उलट उसका भाई कर्टिस तो जबकि सिर्फ़ Raccoon City जैसा इंसिडेंट दोबारा होने से बस रोकना चाहता था। इसके बाद एंजेला शायद लियोन से अपना लव कन्फेस करना चाहती थी, पर तभी लियोन को कॉल आती है और उसे जाना पड़ता है। तभी एंजेला लियोन को दोबारा एक और बार कभी साथ में डाइविंग करने के लिए पूछती है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
लियोन इस पर हाँ बोलकर वहाँ से क्लेयर के साथ चला जाता है, जिस पर क्लेयर लियोन से अकेले में पूछती है कि वो एंजेला के साथ डाइविंग करने कब गया था, जिस पर लियोन कोई रिएक्शन न देते हुए चॉपर की तरफ़ इशारा करते हुए पूछता है कि क्या क्लेयर को लिफ्ट चाहिए। क्लेयर मना कर देती है, क्योंकि वहाँ क्लेयर की वो इंडियन फ्रेंड और रानी ऑलरेडी अपनी लेमोजीन के साथ उसका इंतज़ार कर रहे थे और फिर दोनों अपने अपने रास्ते निकल पड़ते हैं। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम रॉन डेविस को उसकी चेयर पर न्यूज़पेपर के साथ देखते हैं और हमें पता चलता है कि रॉन डेविस पे भी will pharma के स्टॉक्स बढ़ाने का इल्ज़ाम लगा है, जिससे उसे अपनी पोस्ट से रिजाइन करना पड़ जाता है और will pharma bankrupt हो जाती है। पर एक ट्राइसल नाम की कंपनी will pharma को खरीद कर अपने अंदर मर्ज कर लेती है और रॉन डेविस का मर्डर कर उसके सिस्टम से will pharma से रिलेटेड सारी डाटा डिलीट कर देती है। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम ट्राइसल के कुछ रिसर्चर्स को will pharma के सील्ड बेसमेंट कंपाउंड को एक्सप्लोर करता हुआ देखते हैं, जहाँ उन्हें कर्टिस के कुछ बॉडी पार्ट्स मिलते हैं, जिसमें जी वायरस के जीन्स अभी भी प्रिजर्व थे। वो सभी सैंपल्स को सील कर अपने साथ ले जाते हैं और इस सस्पेंस के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। चलो जाने से पहले आपको थोड़ी एडिशनल बातें बता देता हूँ। दोस्तों जी वायरस को अम्ब्रेला कॉर्पोरेशन ने T-Virus से एक कंट्रोल बायो वेपन की तरह बनाया था। कंट्रोल से मतलब वो T-Virus को अपग्रेड करके ऐसा बनाना चाहते थे जिससे होस्ट को सुपर ह्यूमंस की क्वालिटीज के साथ साथ अपने माइंड पर कंट्रोल भी मिले, ना कि T-Virus जैसे अनकंट्रोलेबल ज़ॉम्बीज आर्मी। बट वो लोग इसमें भी फेल हो जाते हैं और जी वायरस बन जाता है, जिसके यूज़ से होस्ट पहले से भी ज़्यादा खतरनाक म्यूटेटेड ज़ॉम्बी बन जाता है। पर T-Virus की तरह ये कॉन्टेक्ट में आने से नहीं फैलता। इसे फैलाने के लिए होस्ट के जैसे ही सेम जीन्स वाले के साथ ब्रीडिंग करना ज़रूरी था। जी वायरस की वैक्सीन बनने से पहले ही Raccoon City में T-Virus outbreak हो गया था और इसी बीच फ्रेडरिक डाउनिंग टी और जी वायरस के सैंपल्स को चुरा कर वहाँ से भाग गया था और अपनी पुरानी आइडेंटिटी इरेज करके यहाँ will pharma में आ गया। दोस्तों रेजिडेंट ईवल गेम सीरीज़ की स्टोरी लाइन बहुत ही बड़ी और कॉम्प्लिकेटेड है। तो इतना सब तो मैं आपको एक ही वीडियो में नहीं बता सकता। वैसे भी ये वीडियो सिर्फ़ Resident Evil Degeneration anime movie की कहानी पर ही थी। ये Animeloft है, गेम लॉफ्ट नहीं, जो अब गेम की भी स्टोरी लाइन एक्सप्लेन करने लग जाऊँ। बट who knows, क्या पता कभी हम गेम्स की भी कहानी एक्सप्लेन करना शुरू कर दें। और एक बात और, इस गेम पर 2002 से लेकर अभी तक छह हॉलीवुड मूवीज़ और साथ ही अब तक तीन एनिमे मूवीज़ भी रिलीज़ हो चुकी हैं। सो अगर आपको इन बाकी की बची टू एनिमे मूवीज़ की भी एक्सप्लेनेशन वीडियो चाहिए तो do let me know in the comment section. खैर, इसी के साथ हमारी आज की एक्सप्लेनेशन यहीं पे खत्म हो जाती है। लाइक, कमेंट और शेयर करे बिना वीडियो को एंड करी तो कसम से मैं ज़ॉम्बी बन के तुम्हें काटने आ जाऊँगा। Question of the day, Frederick T virus और जी वायरस को बचाने की डील किसके साथ कर रहा था? अगर आपको इस सवाल का जवाब पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने जवाब ज़रूर दें। और हाँ, जाने से पहले एक और बार आपको फिर से याद दिला दूँ, हमारा DISCORD Server ज्वाइन करना मत भूलना। जाओ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स या पिन कमेंट से ज्वाइनिंग लिंक पे क्लिक करो और हमारी हार्डकोर फैमिली का पार्ट बनो। मिलते हैं अगली वीडियो में। हर हर महादेव।